हेलो फेंज, वेलकम टो मैं चैनल, फेंज आज मैं आपके साथ सेयर करूंगी ये वाली आचार की रेसिपी, ये मोटी वाली मिर्च है, ये इसी सीजन में मिलता है, इसके बाद ये मिर्च नहीं मिलता है मार्केट में, तो आप इसी वक्त इसका आचार बना के रख लिजिए हम आधा किलो इस तरह की लाल मिर्च ले लेंगे, और इसे हम इसके डंडी को काट लेंगे, काट कर किसी पतली चीद से, किसी भी पतली चीद से आप या तो चमश ले ले लीजे, या फिर आप चाकू ले ले लीजे, इसकी मदद से आप इसके सारे बीज को निकाल सकते हैं हिलाते हुए इसके दाने को अच्छे से निकाल लीजिए ये देखे बहुत ही आसानी से इसके सारे दाने निकल जाते हैं अगर एक दो दाने रह भी जाए तो कोई बात नहीं है आप इससे हिलाते हुए निकाल लीजिए इस बीच को हमें फेकना नहीं है क्योंकि हम इसे मसाले में यूज कर लेंगे अलग से मिर्च डालने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी इसी तरह से हम सारे मिर्च को काट कर इसके सारे दाने को निकाल लेंगे ये देखे इसी तरह से आप इसे हलका से हिलाते हुए इसके सारे दाने को निकाल लेज़े और इसके बाद हम इसे 10 मिनिट के लिए हवा में रख देंगे या फिर जहां हलकी धूपा रही है आप वहां भी रख सकते हैं जिसे की मिर्च में थोड़ा भी पानी न रहे और आचार अच्छी बनेगी जिसे की आचार खराब नहीं होगी सारे मिर्च के दाने हमने निकाल ली है अब हम इसे 10 मिन छोड़ देते हैं ताकि इसकी पानी जो भी हो अच्छे से सुख जाए इसको गर्म करेंगे मीडियम फ्लेम पर और इसमें डालेंगे हम धन्या गोटा है गोटा धन्या हम लेंगे यह देखें लगबग हमने चार चमच धन्या लिया है अब हम इसमें डालेंगे एक चमच जीरा एक चमच काली मिर्च एक चमच सांप एक चमच अज्ज्वाइन आधा चमच मंग्रेल आधा चमच मेथी और हम डालेंगे दो चमच सर्सो यह पूरे मसाले है जो कि हम आधा किलो मिर्च के लिए हम यूज करेंगे और यह पूरे मसाले उसमें लग जाएंगे जो भी क्वांटिटी मैंने बताई है एक दम पर्फेक्ट है आधा किलो मिर्च के लिए तो आप क्वांटिटी ध्यान से देख लीजे और इसी तरह से हम इसे सेख लेंगे करीब दो मिनट में ही अच्छे से सिखा जाता है सिखने के बाद हम इसे थंडा होने देंगे और फिर हम इस मसाले को मिक्सर में डालकर पीस लेंगे मिर्च के दाने जो हमने निकाले हैं इसे भी हम मसाले में डालकर पीस लेंगे साथ में यह देखे मसाले जो हमने सेके थे वो ठंडे हो चुके हैं तो इसे हम मिक्सर में डाल देंगे ध्यान रहें जबी आप मसाले पीसे अचार के लिए तो आप बहुत ज़्यादा पाउडर न बनाएं थोड़ा सा मूटा आप रखें इसी में हम मिर्च के दाने डाल देंगे और सभी को हम साथ में ही पीस लेंगे इतने मिर्च के दाने डालने के लिए हमें इसमें अलग से मिर्च के डालने की कोई जरूरत नहीं है जितने भी मिर्च के दाने निकले हैं ये काफी है इसे तीखा बनाने के लिए अगर फिर भी आपको लगता है तो आप थोड़ी सी मिर्च डाल सकते हैं लेकिन मेरे हिसाब से ये काफी है आचार के लिए तो आब हम इसे अच्छे से पीस लेते हैं ये देखें आचार के मसाले बिलकुल रड़ी है पीस कर बहुत ज़्यादा इसे मैंने महीन नहीं पीसा हुआ है आप देख सकते हैं हलका सा ये मोटा लग रहा है किसी भी आचार के लिए आप जबी भी मसाले तयार करें तो आप गोटे मसाले लें और उसे से कर ही पीसे और हलका सा आप आचार के मसाले को मोटा रखें जिसे की आचार का टेस्ट और भी अच्छा आता है तो अब हम इसमें हल्दी पाउडर यूज़ कर देंगे मैंने यहाँ दो चमश हल्दी पाउडर ली है आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं आप अपने हिसाब से देख लीजिए जैसा आपके मसाले में कलर आता है और फिर हम इसमें नमक डाल देंगे और इसमें हम आधा छोटा चमश डालेंगे आमचिर पाउडर और इसमें हम अच्छे से मिक्स कर देंगे सारे मसाले को और इसके बाद हम इसमें तेल डालेंगे प्रेंट्स जब भी आप आचार बनाएं तो आप इसमें सरसो के ही तेल यूज़ करें जिससे आचार का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है किसी और तेल में आप आचार बनाएंगे तो वो इतना स्वादिष्ट नहीं बनता है यह देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे तेल आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है यह देखिए जितना में आप मसाले को अच्छे से मिक्स कर पाएं उसी हिसाब से आप तेल यूज़ करिए लगबग चार चमच मैंने सर्सो के तेल लिये हैं और यह मसाले तयार हो गए अब हम मिर्च को लेके हलका हलका सा मसाले को डालते जाएंगे और किसी पत्री चमच से या चाकू से आप इसे हलका हलका पूस करते जाएंगे बस हमें इसे फिल कर देना है सारी मिर्च को हमें मसाले से भर देना है और हमें इसे बर्तन में रखके आप काज के डबबे में रख सकते हैं और इसे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है तैयार होने में आप इसे तीन से चार दिन तक आप इसे धूप में रखे और बहुत ही आसानी से आप इसे खा सकते हैं बहुत टाइम इसे गल्ले में नहीं लगता है तीन से चार दिन या ज़्यादा से ज़्यादा पांच दिन आप इसे धूप में रख सकते हैं और इसके बाद आचार ये तयार हो जाता है अब आप इसे अपनी च्बाइस के अनुषार आप इसे खाये राठे के साथ या राइस के साथ या रोटी के साथ षब करना होièmeी और अब जब । दियान रहें आप जब भी इसे बढ़री तो आपको अलग से तेल डालने की जरूरत नहीं है अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइकन जरूर दबाईएगा जिसे की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी कि आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे तो फ्रेंट्स मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ और मज़िदार रेसिपी के साथ